Hello friends, welcome back. We are back again with the new topic in the subject of the plant breeding and genetics. आज अपन देखेंगे कि hybrid seed production कैसे होता है, ठीक है। Pearl millet का जो seed production होता है उसके अंदर hybrid seed production specially focus करेंगे अपन। इसके अंदर आप ये भी जानोगे कि a line क्या होती है, R line क्या होती है, B line क्या होती है, उसको कैसे मेंटेन करते हैं। और अपन जो है इसके अंदर पूरा ऐसे मतलब जीरो से लेकर कोशिश करेंगे कि अपन जो पूरा समझ में आए। जिसको अच्छी नॉलेज है वो थोड़ा पेशेंस रखना, उनको भी समझ में आ जाएगा, और जो मतलब जिसको कुछ भी नहीं आता उसको भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अपन स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन। इसका जो बॉटनिकल नेम है सबको पता है, पेनिसिटम ग्लूकम, ठीक है। इसके जो क्रोमोसोम होते हैं वो भी पता है कि जो 14 क्रोमोसोम होते हैं। इसकी जो क्रोमोसोम की जो मतलब, अ, संख्या है, नंबर है वो कम है, पर इसके जो क्रोमोसोम होते हैं वो लार्जर होते हैं, ठीक है। ये जस्ट इसके थोड़ा सा डिस्कशन कर रहे हैं। उसके बाद में इसकी बॉटनी के अंदर आपको पता है कि क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप है, ठीक है। इसके अंदर प्रोटोगाइनी की वजह से क्रॉस पोलिनेशन होती है। क्रॉस पोलिनेशन प्रोटोगाइनी का मतलब होता है कि फीमेल जो पार्ट है वो पहले परिपक्व हो जाता है, ठीक है, पहले मैच्योर हो जाता है, और मेल जो होता है वो बाद में मैच्योर होता है, तो इसको बोलते हैं प्रोटोगाइनी। इसकी वजह से इसमें अंदर, इसके अंदर होता है क्रॉस पोलिनेशन। इसके अंदर एक चीज़ ये भी है कि एस सी एन का production किसी भी ग्रोथ स्टेज पे नहीं होता है। आपको पता होगा सोरगम के अंदर एस सी एन का production होता है, जिसकी वजह से जानवर खाने से जो है वाटर स्ट्रेस कंडीशन में इसका production होता है, और उसको जानवर खाने से जानवर की जो है मृत्यु हो जाती है, ठीक है, जानवर मर जाता है। तो इसके अंदर किसी भी स्टेज के अंदर एस सी एन का production नहीं होता है। ये होता है शॉर्ट डे प्लांट। इसके अंदर शॉर्ट डे प्लांट का मतलब होता है कि फ्लोरिंग स्टेज पर लाइट इसको कम चाहिए। आपने देखा होगा इसकी जो, अ, बुआई होती है वो जून जुलाई में हो जाती है, फिर ठीक है, फिर इसकी हार्वेस्टिंग होती है सर्दियों के टाइम में। तो उस टाइम आपको पता है सर्दियों के दिन आ जाते हैं, तो इसके अंदर जो फ्लावर जो लाइट टाई है वो शॉर्ट डे हो जाते हैं। और जब शॉर्ट डे होता है तो फ्लावर को मतलब प्लांट को पता चल जाता है, लीफ पे, लीफ से वो एनालाइज करती है कि शॉर्ट डे मतलब लाइट कम आ रही है, तो ठीक है, तो फिर वो क्या करती है, फ्लावर का production कर देती है और फ्लावर निकल आता है। तो इसके अंदर शॉर्ट डे चाहिए, अगर लॉन्ग डे लाइट चली तो फ्लावर नहीं निकलेंगे, ठीक है। बारह घंटे से बारह घंटे ज़्यादा लाइट मिली तो फ्लावर नहीं निकलेगा। अब इसकी फ्लोरल बायोलॉजी देख लेते हैं, क्योंकि hybrid seed production करो breeding के अंदर फ्लावर बायोलॉजी होती है जो होती है, ठीक है। तो इसके अंदर अपन देखेंगे कि जो स्टिग्मा होती है वो रिसेप्टिव होती है एक से दो दिन के लिए। मैंने क्या कहा था, फीमेल पार्ट जो है पहले मैच्योर होता है इसके अंदर, तो इसके अंदर जो स्टिग्मा होती है वो एक से दो दिन तक जो है रिसेप्टिव होती है, ठीक है। कोई एंथर आए और इसको पोलिनेट कर दे। और इसके अंदर एंथेसिस जो होता है, एंथेसिस का मतलब होता है कि फर्स्ट जो फ्लावर ओपन होता है उसको बोलते हैं एंथेसिस। तो इसके अंदर एंथेसिस स्टार्ट होता है कि जैसे ये इसका, अ, सिट्टा है, ठीक है, तो यहाँ से वन थर्ड से लेकर यहाँ से जो फूल खिलना चालू होंगे और ऐसे जाएगा नीचे तक, ठीक है। तो इसमें यहाँ से जो है फ्लावर खुलना स्टार्ट होंगे, एंथेसिस स्टार्ट होगा और नीचे तक जाएंगे। तो ठीक, इसमें लिखा हुआ है कि anthesis start from the upper third, ठीक है, of the head and proceeding to the toward the base, ठीक है, तो नीचे तक आएगा।
उसके बाद में इसकी breeding प्रोसीजर है, उसके अंदर आपको पता है मास सिलेक्शन होता है। मास सिलेक्शन मैंने उसमें प्लेलिस्ट के अंदर आप देख लेना मास सिलेक्शन कैसे करते हैं, ठीक है। वो सिंपल है, इसके अंदर मैं ओनली Hybrid की बात करने वाला हूँ कि Hybrid का अपन डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर सबसे पहले क्या रिक्वायरमेंट चाहिए आपको, आपको क्या रिक्वायरमेंट चाहिए, क्या क्या चाहिए अपने पास में। सबसे पहले तो चाहिए अपने को presence of the hybrid vigour. देखिए वो Hybrid विगर कहाँ से आएगा, उसका प्रोसीजर अलग है, अपन इसमें Seed production कर रहे हैं तो Hybrid विगर कैसे आएगा उसके लिए मैंने Hybrid वीडियो के नाम से वीडियो बना रखी है, ठीक है। तो इसके अंदर देखेंगे कि अपनों को चाहिए एक तो प्रेजेंस ऑफ Hybrid विगर, एक अपन को चाहिए elimination for the fertile pollen, the parent parent line चाहिए, ठीक है, जो फीमेल की लाइन चाहिए मेरे को, फीमेल लाइन चाहिए, ठीक है। उसके बाद में मेरे को मेल लाइन भी चाहिए, ठीक है, उसके बाद मेरे को मेल लाइन भी चाहिए। अब अभी समझने नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, अब आने वाला है, ठीक है, सब समझ आ जाएगा, आप टेंशन मत लो। Hybrid seed production using the cytoplasmic genetic male sterility system, ठीक है। अपन देखेंगे कि साइटोप्लाज्मिक जेनेटिक मेल स्टेरिलिटी का यूज में लेकर अपन कैसे Hybrid Seed Production कर सकते हैं इन द pearl millet crop, ठीक है। तो उसके बाद मैं चर्चा करने वाले इसके अंदर देखिए सिस्टम क्या है कि एक तो cytoplasmic that produce the male sterile line, ठीक है, a gene that restore the fertility. अब देखिए मैं ना जीरो से सिखा रहा हूँ, ठीक है, किसी को बुरा मत मानना कि यार ये, ये बिल्कुल घटिया चीज़ बता रहे हैं, मतलब मतलब बता रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले ये मान लेना कि आप pearl millet की बात कर रहे हैं, ये एक pearl millet का प्लांट है जिसका नाम है ए। इस pearl millet के प्लांट के अंदर क्या है कि इसकी हाइट बहुत अच्छी है, इसके अंदर फोइलेज बहुत ज़्यादा है। अगर इसका फॉडर अगर हम यूज़ में लें तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा पत्तियाँ वगैरह आती है, तो ये जानवरों के खाने के लिए बहुत ज़्यादा मतलब इसके अंदर है। ये है बी प्लांट, ठीक है। बी प्लांट के अंदर pearl millet के अंदर क्या है कि इसका सिट्टा बहुत ही लंबा आ रहा है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा दाने हैं, ठीक है, उसका जो टेस्ट वेट है वो भी ज़्यादा है। तो अब अपन क्या सोच रहे हैं कि यार कुछ ऐसा कर दें कि अपन का सिट्टा भी बड़ा आ जाए और जो है अपना फोइलेज भी ज़्यादा हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए अपन को क्या चाहिए कि यार अपना जो सिट्टा है वो भी अच्छा आ जाए और जो फोइलेज है वो भी अच्छा हो जाए। तो उसके लिए ए और बी का क्रॉस करवाना पड़ेगा, ठीक है। ए और बी का क्रॉस करवाएँगे तो उससे क्या होगा कि ए और बी का क्रॉस करवाने से अपना जो प्लांट आएगा, जो उसकी जनरेशन आएगी वो ऐसी आएगी कि उसके अंदर सिट्टा भी बड़ा होगा और उसके अंदर फोइलेज भी ज़्यादा होगा। अब क्रॉस करवाने के लिए क्या होता है, आपको पता है कि फ्लावर होता है, ठीक है। फ्लावर के अंदर आपको पता है कि स्टिग्मा होती है, ठीक है, ये स्टिग्मा हो गई, ये स्टिग्मा हो गई, ये एंथर हो गए, ठीक है, इसके अंदर पोलन हो गए। तो अब क्रॉस करवाने के लिए इसके पोलन को निकालना पड़ेगा यहाँ से, ठीक है, इसके जो एंथर इसको हटाना पड़ेगा और इसके ऊपर दो बी प्लांट के जो है, बी प्लांट के जो यहाँ पर पोलन डालने पड़ेंगे। तो अब ये pearl millet क्रॉप है, ठीक है, इसमें कोई बड़ा फ्लावर नहीं है, इसके फ्लावर बता देता हूँ फिर पता चल जाएगा आपको। फ्लावर की फोटो ले देखो, इसका स्पाइकलेट मतलब इतना छोटा होता है कि उसमें ऐसा, अब, अब ये स्पाइकलेट है इसका, ठीक है, अब ये स्पाइकलेट है छोटा सा, इसके अंदर आपको लगता है क्या कि मैं पोलन ढूंढ के, ठीक है, उसको मतलब एंथर को ढूंढ के उसको रिमूव कर दूंगा, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं, क्योंकि क्रॉप इतनी छोटी है, इसके अंदर छोटी तो स्टिग्मा है, तो इतने सारे सिट्टे के अंदर मैं कैसे अलग करूंगा। तो साइंटिस्टों ने क्या सोचा कि इसका क्रॉस कैसे करवाया जाए, ठीक है।
तो साइंटिस्टों ने बोला कि जो ब्रीडर्स थे उन्होंने बोला कि यार कुछ ऐसा कर दो कि जो ए प्लांट है इसका फीमेल पार्ट काम ही नहीं करे, ठीक है। इसका अगर मेल पार्ट काम नहीं करेगा तो ओनली फीमेल काम करेगी, ठीक है। अगर मेल पार्ट जो है जो फंक्शनल नहीं होगा, जो पोलन होगा वो फंक्शनल नहीं होगा, तो बी प्लांट का फंक्शनल होगा, तो बी का क्रॉस हो जाएगा ए से, ठीक है। तो ए का क्रॉस अपन आराम से करा सकते हैं। तो कुछ ऐसा करो कि जो है इसके अंदर ए पार्ट काम नहीं करे, तो उसको बोलते हैं अपन मेल स्टेराइल लाइन, ठीक है। उसको मेल स्टेराइल लाइन बोलते हैं कि ताकि ए का बी के साथ क्रॉस हो सके। अब आती है a line क्या होती है, B line क्या होती है और R line क्या होती है, ठीक है। जो मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को जो मेल लाइन चाहिए थी पहले, जिसके अंदर मेरे को क्रॉस करवाना था, वो होती a line, ठीक है। It is the male sterile parent line, मतलब इसके अंदर मेल काम नहीं करेगा, ओनली फीमेल काम करेगी। इतना इतना समझ में आ गया। अब B line क्या होती है, B line होती है a line की कॉपी होती है सेम, ठीक है। इसके अंदर समझ लो ए ए, ठीक है, बी बी सी, ये वाले अगर इसके अंदर जीनोटाइप है तो बी के अंदर भी सेम ही जीनोटाइप है, पर इसके अंदर एक डिफरेंट करेक्टर क्या है कि इसके अंदर को इसका जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म के अंदर भी आपको पता है जेनेटिक मटेरियल होता है, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए होता है, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है, तो इसके अंदर इसका साइटोप्लाज्म फर्टाइल है, ठीक है। अब देखो आप एक साइंस के स्टूडेंट हो तो इतना तो नॉलेज है ही कि अगर जो मेल गैमेट्स है, ठीक है, मेल गैमेट्स और फीमेल गैमेट का अगर फ्यूजन होता है तो मेल गैमेट का ओनली जो है आपको पता है कि ओनली जो न्यूक्लियस अंदर जाता है, ना कि साइटोप्लाज्म जाता है, साइटोप्लाज्म फीमेल का ही होता है, ठीक है, ये आपको पता है। तो B line क्या होती है कि the fertile counterpart of the A line, ठीक है, does not have a fertility restoring. Restoring क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। इसके अंदर रीस्टोरिंग नहीं होती है, maintainer line इसको बोलते हैं अपन, ठीक है, इसको बोलते हैं maintainer line. अब ये हो गया, सुनना आगे था। अब देखिए B line मैं बता देता हूँ। अब B line क्या होती है, a line की कॉपी होती है, बस उसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है, ठीक है, उसका जो साइटोप्लाज्म है वो होता है फर्टाइल, इतना ध्यान रख लेना। अब R line क्या होती है, R line के अंदर होती है रीस्टोरड कैपेसिटी, जो फर्टिलिटी को रीस्टोर कर सकती है। ये समझ लो ये a line है, ठीक है, इसके अंदर ये ये R R small R R मतलब इसका जीनोटाइप है, ठीक है, ये फर्टाइल नहीं है और ये स्टेराइल है। अब मैं इसका क्रॉस करवा देता हूँ Restorer line से जिसके अंदर आर आर है, तो अब ये सोच लो एक बार के वास्ते इसका फर्टाइल साइटोप्लाज्म से मतलब नहीं है। अब अगर ये इसका अगर जनरेशन आएगी तो इसका जीनोटाइप क्या हो जाएगा, आर आर, मतलब जो न्यूक्लियस से गवर्न होती है फर्टिलिटी, अगर न्यूक्लियस से गवर्न हो रही है और उसकी जो R R capital R R है ये रीस्टोर करने की कैपेसिटी रखता है, उसको बोलते हैं Restorer line, ठीक है, R line उसको बोलते हैं। अब I think आपके समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब ये समझ में नहीं आया तो आप वापस देख लेना, मैं वापस ट्राई कर देता हूँ एक बार, ठीक है, क्योंकि ये समझना बहुत ज़रूरी है। एक मिनट। तो इसके अंदर क्या है कि मैंने बता चुका हूँ कि a line क्या होती है कि मेल स्टेराइल लाइन होती है जिसमें मेल काम नहीं करता है, ठीक है, ओनली फीमेल लाइन होती है। B line कॉपी होती है a line की, बस फर्क ये होता है कि इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म के द्वारा जो इसकी फर्टिलिटी गवर्न होती है, और R line होती है Restorer line, ठीक है, जो रीस्टोर करती है फर्टिलिटी को। अब क्वेश्चन आता है maintenance of the A line and B line, मतलब क्वेश्चन ये है कि मेरे पास अब ए और आर का क्रॉस कराएंगे Hybrid बन जाएगा, समझ लो, मान लो।
अब Maintenance का मतलब होता है कि आपको a line के seed है, दस किलो है seed आपके पास में, आपने नौ किलो यूज में ले लिया, आपके पास seed नहीं है, अब क्या करें? अब a line की seed लाने अपन को, तो a line की seed कैसे लाएंगे, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था, देखो मैं आपको सीधा डायग्राम बताता हूँ। ये मेरे पास में एक किलो ही seed है समझ लो, ठीक है। तो अब मेरे को चाहिए seed, तो मैंने क्या किया कि a line की बुआई कर दी, ठीक है। A line को बो दिया मैंने खेत में और उसके साथ में B line को बो दिया। अब उसको बोने से क्या होगा कि इस a line से पोलन जाएंगे, क्योंकि एक है तो काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब मेरे को seed एक किलो चाहिए, अब मेरे को चाहिए दस किलो, तो अब मैंने एक किलो seed बो दी, ठीक है, एक किलो seed बो दी, तो इसके जो है इसका जो पोलन उड़ के जाएगा इसको फर्टाइल करेगा, क्योंकि इसका तो स्ट्राइल है, इसका फर्टाइल है, पर इसका ओनली साइटोप्लाज्म जो है फर्टाइल है, ठीक है। तो होगा क्या कि ये देखो इसका ऐसा क्रॉस करवाएंगे तो ये सारा के दस किलो अपन को seed मिल जाएगा, किसका, a line का seed मिल जाएगा। मतलब वापस समझ लो Maintenance of A line क्या होता है कि a line का seed अपने पास मेंटेन करना है, अपने पास में स्टाइल है, इसका B line सेम होती है, मैंने क्या बोला कि आइसोलेट होती, सेम लाइन होती है, ठीक है, B line की a line की जैसी, बस में ये है कि जो फर्टिलिटी है वो साइटोप्लाज्म के द्वारा गवर्न होती है, ठीक है। तो इसको अगर ट्रांसफर करेंगे अपन तो ठीक है, जो seed आएंगे वो a line के आ जाएंगे। तो यहाँ से पता चल गया कि a line के seed कैसे मिलेंगे। अब सवाल ये उठता है कि आप बोलोगे कि सर B line के seed कहाँ से आएंगे अपने पास में, B line के भी तो कोई खदान, कोई कोई ऐसा थोड़ी है कि खान है जो जहाँ से उठा के लेके आ रहा हूँ, B line के seed कैसे आएंगे? अब देखो B line के seed कैसे आएंगे, इसकी कहानी सुन लो। ये अपना खेत है, ठीक है, ये अपना खेत है, यहाँ पर मैंने a line लगा दी समझ लो, ठीक है, a line लगा दी, यहाँ पर मैंने B line लगा दी, ठीक है, यहाँ पर a line लगा दी, यहाँ पर B line लगा दी, तो इसके पोलन उड़ के इस पर जा रहे हैं, ठीक है, इसके पोलन उड़ के इस पर जा रहे हैं, इसके पोलन उड़ के इस पर जा रहे हैं। अब ये सोचो कि ये जो मैंने B line लगाई है इसके भी तो seed है, इसके भी तो seed बनेंगे, क्योंकि इसका तो फर्टाइल है। जब इसका इसी के साथ हो जाएगा तो B line के जो seed होंगे ना, वापस बता देता हूँ, देखो क्या होता है सिस्टम। ये खेत है मेरा, ठीक है, ये खेत है, इसके अंदर ये a line है, ठीक है, a line हो गई, उसके बाद में ये B line है, ठीक है, ये B line है, वापस देख लो, वापस इसके अंदर ये a line है और ये वापस B line है, ठीक है। अब आप ये सोचो कि इसके उड़ के इस पे गए तब तो ये ए seed बन गया, ठीक है, इसके उड़ के इस पे गए तो ये ए seed बन गया, पर इसका इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे तो इसकी भी तो हार्वेस्टिंग करेंगे, इसके अंदर सेल्फिंग हुई है तो उससे बी seed मिल जाएगा अपन को। इस लाइन को अगर अपन हार्वेस्ट करेंगे ना तो अपन को बी seed मिल जाएगा, मतलब बी की सेल्फिंग कराएंगे ना अपन तो अपन को बी seed मिल जाएगा। तो Maintenance of A line और B line में आ गई कि अपन को कैसे मिलेगी a line, ठीक है, इसलिए इसमें लिखा हुआ अभी, अब, अब थ्योरी पढ़ लेना। ग्रो ए लाइन्स, ठीक है, corresponding to maintenance the isolate plot होता है, ठीक है, उसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि एक किलोमीटर के अंदर अंदर में कोई भी बाजरे का दूसरा प्लांट नहीं होना चाहिए, एक किलोमीटर के अंदर में दूसरा कोई भी बाजरे की खेती नहीं होनी चाहिए। आपने देखा होगा Agriculture के फार्म जो होते हैं वो बड़े बड़े होते हैं, क्यों होते हैं बड़े बड़े, ठीक है, कि इसलिए होते हैं कि उसमें जो है एक किलोमीटर की डिस्टेंस मेंटेन कर सके। अब यहाँ पर Agriculture का फार्म है, ठीक है, छोटा सा फार्म है, अब पास में कोई फार्मर ने अगर बाजरा लगा रखा है तो उसको ऐसे ये थोड़ी बोलेंगे भाई तू बाजरा मत लगा, इसलिए बड़े बड़े होते हैं और एक किलोमीटर की डिस्टेंस मेंटेन करनी होती है कि एक किलोमीटर तक दूर का मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखो आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है, क्या होगा a line. अब होता है R line कैसे होगा, जैसे B line का हुआ था ना वैसे R line का होगा। इसके अंदर क्या है, Restorer आर आर है, इसकी सेल्फिंग कराएंगे तो ये भी seed हो जाएगा अपने पास में, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि होता क्या है R line, ठीक है। R line क्या होता है, या तो होगा इनब्रीड लाइन होगी कोई, भाई आई इनब्रीड लाइन क्या होती है मैं बता चुका हूँ, ठीक है। अब या तो होगी इनब्रीड लाइन या होगी ओपन पोलिनेटेड वेराइटी, ठीक है। उसको जैसे मेंटेन करते हैं वैसे इसको मेंटेन करना है, सेल्फिंग से कर लो, कुछ भी कर लो, ठीक है। इसके अंदर भी जो है एक किलोमीटर तक दूसरा कोई प्लांट नहीं होना चाहिए। तो ये समझ आ गया। अब देखो seed का production होगा कैसे। मैंने ई ए और बी का क्रॉस करवाया तो मेरे पास में क्या आया, ए आया। अब क्यों आया आपको सबको पता है, ठीक है। ट्रिफ्ट ट्वेंटी थ्री ए ये इसका मे जो है मेल स्टेरिलिटी, ठीक है, ये a line को बोलते हैं अपने, मेल स्टेराइल लाइन इसकी है जो जो मतलब स्टेरिलिटी गवर्न करती है ट्रिफ्ट ट्वेंटी थ्री ए, ठीक है। तो ये कैसा है, इसका ओरिजिन अलग है, इसकी कहानी अलग है, इसको बताऊंगा तो सारे कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो a line है, ए का मैंने क्रॉस करवाया बी के साथ में तो क्या आया, ए आया। क्यों आया पता आपको, क्योंकि इसका जो आपको पता है फर्टिलिटी साइटोप्लाज्म गवर्नेंस थी, तो सारे seed जो होंगे वो स्टाइल होंगे। और इसका क्रॉस करवाया मैंने आर के साथ में, तो क्या मिल गया मेरे को, hybrid seed production मिल गया, ठीक है। Hybrid seed production मेरे को मिल गया। अब देखो एक चीज़ बताता हूँ, अगर आपके पास में ए के seed फुल है, कोई कमी नहीं है, तो आप ए का सीधा आर के साथ क्रॉस करवाओगे तो एफ वन बन जाएगा, ठीक है। बी की कोई जरूरत नहीं है। पर ऐसे ए बी R line आपको पता होना चाहिए कि होती क्या है। A line होती है मेल स्टाइल लाइन होती है, बी होती है maintainer line. अगर आर की कमी, ए में कमी हो रही है seed की, तो उसको मेंटेन करने के लिए बी का साथ क्रॉस करवा देंगे। और R line होती है Restorer फर्टिलिटी, जो रीस्टोर कर देती है फर्टिलिटी को। और फाइनली जो अपने पास में एफ वन आएगा ये hybrid seed होगा और इसको आप फार्मर को दे सकते हो, ठीक है। अब खेत में लगाएंगे कैसे, ठीक है, लेआउट कैसे होगा। ये खेत है, ठीक है, मैंने खेत बना दिया, ये बड़ा बना दिया, आप टेंशन क्यों ले रहे हो, ये बड़ा खेत है, ठीक है। इसके अंदर मैंने R line के seed लगा दिए, ये R line के seed हो गए, ये R line के, ठीक है, ये R line के seed हो गए। अब इसके अंदर मेरे को लगाना है, ठीक है, अब मेरे को लगाना है इसके अंदर a line के seed, ये a line के seed, एक दो तीन चार लाइन एक ही लगा दी, ठीक है। फिर क्या होगा कि वापस लगानी पड़ेगी दो लाइन, एक लाइन लगानी पड़ेगी आर की, ठीक है। उसके बाद में वापस लगानी पड़ेगी चार लाइन, एक दो तीन चार, वापस, ठीक है, एक ही। उसके बाद में वापस मेरे को एक लाइन लगानी पड़ेगी इसकी, ठीक है। उसके बाद में मेरे को वापस लगानी पड़ेगी जो चार लाइन है इसकी। इसके अंदर क्या होता है कि एक आसपास तो R line होनी चाहिए, क्योंकि क्या है कि पोलन उड़ के आएंगे ना इसके, तो इससे इधर से पोलिनेट कर सके। और चार लाइन फीमेल की और एक लाइन फीमेल की, ठीक है, या तो कर दो चार एक का रेशियो कर दो, या कर देते हैं छः दो का, छः दो का भी काम करता है, ये चार एक का भी काम करता है, पर ज़्यादातर चार एक लेते हैं। तो चार लाइन इसकी होगी, एक लाइन इधर इसकी होगी, तो इसके पोलन इसको इसको पोलिनेट कर देंगे, इसको पोलिनेट कर देंगे, इधर लगी हुई लाइन है, ये इधर से पोलन देती रहेगी, ये इधर से सफिशिएंट पोलन देती रहेगी। तो ऐसे करके इसका जो है प्लॉट करते हैं। इसके अंदर जो है ए, मतलब अपन जो ऐसे इसका यूज़ करके मतलब लगाते हैं। ये देखो चार लाइन है जो है, ठीक है, एक ही है, और ये आसपास की सारी R line है। तो I think आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया होगा तो आप जो वीडियो को लाइक करके बता देना कि हाँ यार मेरे को समझ में आ गया, और अगर नहीं आया तो वापस एक बार देख लेना, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा। Thank you friends, have a nice day.